हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। और इस वीडियो में आप लोगों को class10th का जो सेकंड सेटिंग में एग्जाम होने वाला है, यानी कि मैं बात कर रहा हूँ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस का। तो दोस्तों सब्जेक्टिव क्वेश्चंस का मैं सबसे ज़्यादा वायरल क्वेश्चन बताने वाला हूँ Social science का, जो कि आपका 20 मार्च के एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा दोस्तों, इसलिए वीडियो पर बने रहिएगा एंड तक। और अभी तक आप लोग चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इलेवेंथ की कंप्लीट तैयारी इसी चैनल पर कराया जाएगा। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, तो ये जो है सेकंड सेटिंग का एग्जाम का कंप्लीट क्वेश्चन पेपर का मैं सोल्यूशन देने वाला हूँ, तो वीडियो पर एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए एक करके हर एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, हर एक क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए, अच्छे तरीके से लिखा गया है, जो कि झारखंड बोर्ड में पूछा जाएगा। झारखंड बोर्ड Social science का काफी ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ चुके हैं। ठीक है, तो देख लीजिए पहला जो क्वेश्चन है जो कि दो अंक का पूछा जाएगा, क्या है कि सत्याग्रह का सिद्धांत क्या कहता है। तो देखिए अच्छे तरीके से पढ़िएगा, सत्याग्रह का सिद्धांत कहता है कि यदि कोई सही मकसद लिए लड़ाई लड़ रहा है तो उसे अपने ऊपर अत्याचार करने वाले से लड़ने के लिए ताकत की जरूरत नहीं होता है। यही जो सिद्धांत है, यही सत्याग्रह का सिद्धांत है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि यहाँ पर रॉलेट एक्ट ने अंग्रेज सरकार की क्या शक्तियां प्रदान की, जो कि दो अंकीय प्रश्न पूछा जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर किस प्रकार से देंगे, यहाँ पर देखिए इसी चीज को लिखना आसान तरीके से कि इस एक्ट यानी कि कानून सरकार को राजनीतिक गतिविधियों को कुचलने के लिए असीम शक्ति दे दी, क्या था, दे दी थी। इस एक्ट के, कि इस एक्ट के क्या है, इस एक्ट के मुताबिक जो है बिना ट्रायल किए ही राजनीतिक कैदियों को दो साल तक बंदी बनाया जा सकता था, जिसे रॉलेट एक्ट बोला जाता है। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है क्या यहाँ पर देख लीजिए, साइमन कमीशन बनने का मुख्य उद्देश्य क्या था। आप लोग थोड़ा सा जूम कर देते हैं आप लोग के लिए, ये भी दो अंकीय प्रश्न है दोस्तों। यहाँ पर तीन अंकीय टाइपिंग हो गया, लेकिन ये सब दो अंकीय प्रश्न है। ठीक है, तो देखिए यह मशीन क्या है, यह जो कमीशन है, यह कमीशन भारत के संवैधानिक सिस्टम के कार्य का मूल्यांकन करने और क्या है जरूरी क्या है बदलाव को सुझाने सुझाव देने के लिए बनाया गया था। ठीक है, यह है साइमन कमीशन का मुख्य उद्देश्य। ठीक है, अगला क्वेश्चन भी दो अंकीय है, क्या है साइमन कमीशन का विरोध क्यों हुआ था। तो यहाँ पर साइमन कमीशन में केवल अंग्रेजी सदस्य थे, एक भी भारतीय सदस्य नहीं थे, इसलिए इसका विरोध हो रहा था, जो कि आप लोगों को पता होगा चैप्टर टू का क्वेश्चन है। ठीक है, और ये सब क्वेश्चन दोस्तों आप लोग का सब्जेक्टिव में जो आपका तीन सेक्शन में बटा हुआ है, जो कि अति लघुत्तरीय होने वाला है, दीर्घोत्तरीय में होने वाला है। तो ये सब क्वेश्चन आप लोग का सेक्शन बी में जो है, जो भी वहाँ पर कैटेगरीज किया गया है उसमें पूछा जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है भूमंडलीकृत भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुआ था। तो भूमंडलीकरण की शुरुआत उन्नीस सौ नब्बे के दशक में हुआ था, जिस सबको याद रखना है। ये सब क्वेश्चन दो अंक में डायरेक्ट पूछा जाएगा। क्या अगला क्वेश्चन, विश्वव्यापी आर्थिक संगठन संकट जो है किस वर्ष प्रारंभ हुआ था। तो विश्वव्यापी आर्थिक संकट उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में प्रारंभ हुआ था, जिसे आपको याद रखना है दोस्तों। अगला जो पांच नंबर वाला क्वेश्चन है, क्या ब्रेटन वुड्स सम्मेलन किस वर्ष हुआ था। तो दोस्तों ब्रेटन वुड्स का जो सम्मेलन है वो नाइनटीन फोर्टी फोर ईस्वी में हुआ था, जिसे आपको एकदम खोपड़ी में घुसा लेना है।
तो देखिए आज मैं जो बताया सब्जेक्टिव का जो एग्जाम होने वाला है आपका सेक्शन ए का, मतलब सेक्शन ए तो आपका पूरा पूरी ऑब्जेक्टिव होने वाला है, ये तो पता होगा, लेकिन सब्जेक्टिव में ही आपका तीन गो प्रश्न है। पहला है जो सेक्शन ए वाला होने वाला है जिसमें आपका सात तो क्वेश्चन रहेगा, पांच क्वेश्चंस का जवाब देना है। तो इसी पांच क्वेश्चंस में से आपका क्वेश्चंस फंस जाएगा, यकीन मानिए। इन सारे क्वेश्चंस को कर लीजिए, आपके सब्जेक्टिव एग्जाम के लिए काफ़ी मददगार होने वाला है। तो डियर स्टूडेंट्स मैंने हर एक क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से और ईजी तरीके से आप लोगों को बता दिया। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए आप लोग के बहुत बहुत thank you, जय हिंद।